जो इस वक्त जारकंड में दिखाई पड़ रहा है महौल के तोर पर अगर देखा जाए तो प्रधार मंतरी मोधी भी जो रैली करने जाते हैं तो वो विपक्ष पर जारकंड मुक्ती मोर्जा पर कम बात करते हैं रोटी बेटी इस तरीके की बातें जादा जो एक टची इससे politician है इस बात को हम लोग तो शायद मान चुके हैं अभी राहुल गांदी जी को मानने में थोड़ा सा समय लगेगा आप नहीं हम तो मान चुके हैं तो जो reaction जैसे राहुल गांदी जी ने पिछले पूरे लोगसभा चुनाओं में सम्विधान खतम हो जाएगा कि मुद्दे क को लेके उन्होंने सारा campaign किया और कहीं न कहीं उस मुद्दे से उन्होंने लाब बे उठाया उसी तरह से उसको counter करने के लिए मोदी जी के पास हमेशा कुछ ना कुछ एक ऐसा मंत्र होता है जो खासकर उस लोगसभा चुनाओं में पिछले लोगसभा चुनाओं में जो इन दलों से कहीं न कहीं हट चुका है ये अगर जारकंड में भी ये चीज रेप्लिकेट होती है तो इस बात को बल बहुत जादा मिलेगा कि अब छेतरी दलों की राजनीती शायद बहुत लंबे समय की इस देश में नहीं बची है जैसे रामकृपाल सर्म ने भी बोला कि डाल रहा हो क्योंकि पिछले दस सालों में पाथ सालों में सोशल मीडिया का जो क्रेज बढ़ा है उससे अवेरनेस नीचे तक बहुत जादा हो गई लेकिन अगर आप एक पुरानी 10-15 साल 20 साल पुरानी राजनीती के बात करें चाहें लालु प्रशाद यादा हो चाहें मा कितनी चीजें हुई मतलब उनकी लाइफ स्टाइल देखके आपको किसी कुछ एलिगेशन लगानी के जरूरती नहीं है लेकिन उनका वोटर कभी उनसे इस मामले पर नाराज नहीं हुआ उल्टा उसने ये सोचा कि चलो हमारे बीच का निकला हुआ आदमी तो कम से कम इतना को लाइक करें आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धनिवाद